कि अब लोगों को जाहिन बावू सब लोगों को जाहिन चलिए आप लोगी स्टार्ट करते हैं यह वाले क्लास को एक नए अंदाज में पूरी बहतरी न्ढंग से थारे लोग अविलेबल हैं आप देखिए अब छी जान लगा के महनत कीजिए और जल्दी से जल्दी आप लो पेजिए और सेटल हुई है अब इसमें आप लोग सारे टीचर आप लोगों को मिलके पढ़ाएंगे और एट जिए यहां पर अभी हम लोग यहां पर कितने हो गाएं पांच एविलेबल हैं दो लोग आप लोग को जो दो और टीचर हैं अमरीता मटम है और कल्यानी में हैं लिए अपलोग का लेलेंगे बागी हम लोग हैं यहाँ पर क्लास इसके लिए आप लोग को मैप मैपिंग मगरा होगा जी इस का पांट हो गया हम लेंगे आपका जी सब्सक्राइब के राहूल सर लेंगे बागी रीजिनिंग का सब को वे रहें मैट और प्रियांसु सर आप जानते हैं इंगलिस के लिए कम मेहनत में पूरी तीरा से कोश्चन टकराने के लिए एकदम बहतरीन मेहनत करते हैं और इसलिए यह फेमस है तो यह सब लोग मिलकर इस बार बहतरीन धंग से काम करना है बैस फासा लेट हो गया था थोड़ा फॉस्ट क्लास में हो जाता सब लोग बढ़िया ना बढ़िया है सब लोग तो देखिए अब हम लोग समझते चलते हैं यहां पर आप लोग को कल्यानी में करेंट अफेर लेंगी अमरीता में बाइलोजी ले लेंगी आप उन लोगों से कल से मतलब क्लासे जैसे सीडूल लोजागा सारे लोग सब मिलत कैसे होगा पी के सर बताएंगे मैं कैसे होगा आप यहां शू सर बताएंगे तो सर रीजिनिंग से स्टार्ट करते हैं लोग भी अगले जैन यह जैन इस बार अपना क्या करना है तो बात करते हैं तो इसा कुछ नहीं कि आपको हाई लेबल का पूछा जाएगा टाइट पच्चीस कोस्चन है जिसका कि दो मार्सर के 25 दूनी कितना पचास तो यह निकालना बहुत आसान अगर इस तीन महने में अगर आप लग गए तो इस बार ही आपका रिजल्ट है नहीं तो देखिए वह होता क्या ना कि लोग मेहनत नहीं करता है लोग सुचता है और करेंग पहले चैप्टर वाइस डिसकस्चन करेंगे चैप्टर के बाद क्या करेंगे प्रिवेश एट का सारे कोस्टिन को बनाने कॉसी करें जैसे आपको देखोंडिंड डिकोडिंग आपको नमबर स्रीज लेटर शीरीज अलफाबेट इस तेहीं ज्यादा कोस्चन आता है प्लस कम से कब एक प्रेटफॉर्म मिल जाए कि आपको जवाब फिर आगे बढ़ते रहना है ऐसा नहीं कि नहीं बढ़ना तो ऐसा मौका और यहां पर आप देखी रहे हैं कैसे टीम यहां पर आपको तयार है तो आपको कोई भी चैप्टर में किसी भी सब्जेक्ट में कोई प्रॉ करना है तो जाद हम कुछ नहीं कहेंगे साम में क्लास होगी साथ बज़े आज से स्टार्ट रहीएगा और उसके बाद क्लास में शुरू होगा अपना रिजिनिंग की क्लास ठीक है थांक यू आगे प्लिके सब्सक्राइब कि अगर कि अगर जय हिंद सभी लोगों का और जो हम लोग मैत का जो सेक्शन हम लोग कभर करेंगे सर तीन पार्ट में है मैत अर्थमेटिक है आपको नंबर सिस्टम और एडवांस अर्थमेटिक का ज्यादा बहुलता रहता है जो भैकेंसी इस शोला सो है ना इकम वहकेंसी से नहीं समझना इस शोला सो जो भैकेंसी है और टेंटेटी वहकेंसी है और यह सपस्ट रूप से नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है कि आपको बढ़ सकता है जैसे पिछला बार हम लोग का साढ़े चार अजार था पैतालीसो पलस ता इस बार भी उससे कम नहीं रहेगा मतलब आपको फाइनल होते होते आपको पोस्ट बढ़ा दिया जाएगा इस टेंटेटी वहकेंसी है शोला सो बहुत सारे लोग शोला सो देखकर के फॉर्म नहीं भर रहे हैं शोला सो ही है सर और फॉर सेट भी लाएंगे उसी सेशन को सिर्फ ज्वाइन करते रहना और आप लोग को बेड़ा पार लग जाएगा में यह बात है आपको कि जो मेंस में जो आपको बहु सारा का लोका कंफ्यूजा रहता है कि सर जी डी आई है ओ अस्टैक्स है जो पीटी में नहीं स्टैक्स हिस् ग्राइचर है और टेबल ग्राफ है इस सब से कोस्टन पूछा जाएगा और जो मेंस का पार्ट है उसमें मेंस में अस्टैक्स रहेगा और अपको हो गया परमूटेशन कमबीनेशन और परोह बैबलीति मेंस में होगा और बाकी जो सब चैप्टर 002 क्थ और नहीं सिर्द पर ही चलेंगे, किलियर, और अब विशेस प्रियांसू सर बताएंगे, अपना इंगलिस के लिए, फिर हम लोग मैथ में आएंगे, तब मैथ में टोपिक बाइस कौन से टोपिक से कितने कोशन पूछा जाता है, कौन सा टोपिक जादा महत्पुर्न है, जिसे जादा ध्यान जाएंगे, और कौन से टोपिक है, जो कम उस पर भी ध्यान देंगे, लेकिन एक जाम हम लोग को अलिफाय कर जाएंगे, मतलब सेलेक्शन हो जाएंगे, फिर पढ़ने से नहीं होता, पढ़ता समुदर मतने से समुदर में, मतलब एक तलाभ ही जैसे मान लिया जाए, कि बह जाएंगे, एक बार पुना आपका स्वागत करते हैं, एक खुबसूरत सी बैच में, जिसका नाम है CHSL बैच, देखो, आप बहुत सारे बच्चे इसमें थे, जिनोंने MTS का भी एक्जाम दिया, लगभग बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, जिनोंने 25 में से 25 और 25 में से 24 तो क अडियो होगा प्रापर, कि हमारे आने वाले जो जो भी महीने हमारे पास होंगे, तो किस तरीके से हम सारी चीज़ों को पढ़ेंगे, किस तरीके से हम सारी चीज़ों को सीखेंगे, सबसे में चीज़ क्या है, कि मैं आपको कल बताऊंगा, कि बच्चा क्या करता है, कि पू वेसर question upload कर दिये जाएंगे और पूरे exam तक वो आप उसी के साथ बने रहना है कि मैं daily आपका एक target daily set करना है कि मुझे चाहे कुछ भी पढ़ू मैं मुझे एक time निकालना है और एक practice set लगाना है starting से हम सारी चीज़े रखेंगे और इस बार जो थोड़ा सा हम unique way में सारी चाहे वो पीके सर से भी मेरी बात हुई इस बार बच्चों को उस level of content देना है कि चाहे कितना भी exam का level बढ़ जाए चाहे means में वो कुछ भी उठा के पूछ दे SEC का कोई भरोसार नहीं है कुछ भी पूछेगा लेकिन आप जिस पे उंगली रख दोगे वो पूरा का पूरा जो question है वो आपके हिसाब से चलेगा जो उंगली रख दोगे वो answer होगा खास करके English को लेके रड़नीती हमारी क्या होगी कि तीन चीज़ों को पढ़ना है vocab, grammar और comprehension तीनों चीज़ों को starting से मैं continue करूंगा आपको आपके पास आपके पास पहले यह पता होना चाहिए कि आपको आखिर के समय में कैसे कैसे question देखने को मिलेंगे तो starting सही आपको मैं 10 तिनों के अंदर आप देखोगे 2023 के अंदर जितने भी previous year question हुए हैं उन सारे question को मैं upload क करवाद दूँगा और बात बाकी आपको समझना है time management को लेके कि हम कम समय में कैसे question को अप्रोच करें एक कहते हैं vocabulary बहुत एक अनन्त सागर है लेकिन अनन्त सागर का क्या मतलब है teacher का यही काम होता है कि अनन्त सागर से मोती निकाल के आपके लिए दे और उन सारी मोतियों क इस्तमाल करो आप exam में आपके साथ सिधा सिधा question लड़ जाए आपको आपने देखा कि बहुत सारी exam ऐसे हुए कि जिसमें मैं आपको सारे के सारे question को दिखाया कि देखो यह question यह question यहाँ से और यह तभी मुमकिन है जब एक तगड़ी research होती है कि हाँ यह question काफी important है साब कुछ भूल जाएंगे हमें नहीं पता के हमारे आगे पीशे कौन है सिर्फ हमें एक चीज है कि हमारे आगे भी CHSL पीछे भी CHSL और नीचे भी CHSL रात को सोने से पहले से चसल को याद करेंगे, उठने के बाद से चसल को याद करेंगे, मेरी पहली क्लास, मेरी मुलाकात आपसे दो बजे होगी, और दो बजे से ही मेरी क्लास होगी, जिसमें हम एक जो सेपरेट वीडियो जो होगा, कल ही मैं उस चीज़ को दे दूँगा, औ और उसके अंदर हम उन सारे पहलू के बारें बात करेंगे कि कैसे त्यारी करें जाएगी यानि इंग्लिस को लेके कैसी हमारी त्यारी होगी सर लोग आपको बताएंगे कि मैस की त्यारी कैसे होगी जो हमारे जीएस के जो खलीफा है हमारे राहुल सर वो आपको बताएंगे क कौन से चीजों को पढ़ना है और खास करके रड़नीती यह रहेगी कि हमें किन चीजों को पढ़ना है किन चीजों को छोड़ना है तो बस चीज यह है और जैसे सर ने कहा कि इसको देखके ना घवराना इसको देखके कभी ना घवराना क्योंकि आपको पता है कि इस सोलो सब लोग बाहर होने वाले हैं तो मेरी गिंती उस 99% में नहीं मैं अकेला 1% में मैं लड़ाई लड़ने जाओंगा तो आपको 1% को करके और काम करना है और साथ साथ में आपको ये ध्यान में रखना है कि अब की बार आखरी बार क्योंकि मेरा बार बार यहीं कहना है कि नौकरी पाना जिन्दगी का एक हिस्सा है ना कि जिन्दगी है जितना जल्द से जल्द आप क्या करो कि जितना जल्द जल्द अपनी नौ लगते हैं तो कि यह कम हो डूज़ हमें बात बाकि ईंगलीस की एंगे इसकी जिंढिर आयगी और घ्र-चलीफ जय हिंद जय हिंद के लिए आप लोग के लिए बहुत गोल्डेन उपर्चुनिटी है एक बार फिर दिलो जान से लगा कर मेहनत कीजिए और मेरा मानना है कि जो दिल से किया हुआ काम कभी बेकार नहीं जाता है और ध्यान लखिए इस सोला सो जो सीट है ठीके कहें सर उसमें एद नहीं देखना है कि कम सीट है आप अपने आपको शिर्फ एक सीट की जरूरत है और एक सीट के लिए ही आपको मेहनत कीजिए और उसके साथ सारा सिलेबस कराने के बावजूद जो हैक सेट प्रेक्टिस कराई जाएगी जिससे आपको पता चल जाया कि चार आप्शन में किस तरह का नेनाय लेने में दिकत होती है अर्थात कठनाई होती है तो वो सब भी जो परिष्टितिया है उससे आप धीरे धीरे अवगत हो जाएंगे परहाने के बहुत है कि फाउंडेशन कर लेता है टार्गेट कर लेता है और टेस्ट देने के समय 20 से 22 नमबर आता है पता चलता है कि नमबर उस सिस्टम से जिस धंग से पढ़े है उस सिस्टम से मेरा नमबर नहीं बढ़ रहा है और आप तो जानता है कौन क्या पढ़ा है कोई मायने नहीं रखता है किसके पास कितना नमबर आया वो ज्यादा मायने रखता है तो उसके साथ हम लोग का बेवस्था भी किये हैं चुकि टेस्ट कराई जागी ताकि आपको पता लग जाए या डिसीजन लेने में आपको दिकत नहों कटनाई नहों चार आप्शन में किस तरह का डिसीजन कब कैसे लिया जाए ये धीरे धीरे हम लोग साथ में परते और ब् चाहिए और आज यही तक कल से जो आपका टाइम स्चेडूल रहेगा आप लोग को बता दिया